हम बात कर रहे हैं पटेल इंजिनिरिंग की लास्ट ट्रेडिंग डेकी बात करें तो पटेल इंजिनिरिंग में हमको एक परसंट के उपर की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिलिये लगातार अप्टेंड में था स्टॉक अल्मोस 51 की लेवल से गिरावट के बाद बांस बैक किया था 63 तक का जम दिखाया उसके बाद स्टॉक ने रिजेक्शन लिया जम पाया जम के साथ अपना हाई ब्रेक आट नहीं कर पाया लेकिन रिजेक्शन के साथ अपना लो करते हैं नजर आ यहां से कि देख सकते हैं जहाँ से इससे पहले रिजेक्शन फेक्श किया था ऐल्मोस्ट उसी लेवल से इस कर स्टॉक रिजेक्शन-फेक्श करता है विघेक्शन पाया और जम करेंग करने सपोर्ट है जहां से जम दिखाया था और सबसे आखिरी सपोर्ट रहेगा पटेल इंजिनेरिंग के लिए 50 का लेवल जो के काफी तगड़ा और सपोर्ट है पटेल इंजिनेरिंग के लिए लेकिन हम देख सकते हैं कि स्टॉक ने एक बड़े जम के बाद जब गिरावट डिकाई तो इस लो को ब्रेकड़ा नहीं किया तो इस लो तक का भी फॉल दिखा सकता है इसी के आसपास से खेल अगेन पलट सकता है अगेन आप साइ वले इस लेवल को ब्रेकड़ कर जाता है तो पटेल इंजिनेरिंग में आगेन यहां से अप ट्रेंड डेखने के लिए मिसकता है क्योंकि स्टॉक में इससे पहले जब भी जम आके रिजेक्शन ले रहा था तो लो ब्रेकड़ाउन कर रहाता है यहां से जम पाया रिजेक् कर गया तो नेक्स रेजिस्टन्स फेस करेगा 60 के लेवल पर और इस बांजबेक के साथ 65 से लेके 66 तक का जम दिका सकता है जिस लेवल को ब्रेकड़ाउन करने के बाद बड़ी गिरावाट डिकाए थी फिर यही लेवल जो है 65-66 का लेवल पटेल इंजिनेरिंग के लिए म लगातार गिरावट डेखने के लिए मिल सकती है वीडियो हम एजुकेशन परपस के लिए बना रहे हैं कोई बाइसेल या होल्ड की आपको सला नहीं दे रहे है अगर आप टिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दीगई लिंक से कर सकते हो झाल